हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS YouTube channel पर स्वागत है। आज हम लोग एट क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे जो JCERT Ranchi Jharkhand text book पर बेस्ड है। आज हम लोग देखेंगे प्रश्नावली सात दशमलव दो। देखिए, यह बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ठीक ना, इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर कहीं आपको समझ में नहीं आती है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी problem solve करने की पूरी कोशिश करूंगा। जो ये हम लोग अभी मैथ सीखने वाले हैं मैट्रिक एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक ना। आप अभी से सीखे रहिएगा तो मैट्रिक में और आसान हो जाएगा और सेम मैथ आपको मैट्रिक में दिया जाएगा, ठीक ना। और कभी-कभी दो मार्क्स का आता है और कभी-कभी सिक्स मार्क्स का भी आता है इस, इस टाइप का गणित, ठीक। तो चलिए इसको बनाते हैं। देखिए, पहला सवाल है ए स्क्वायर प्लस चौदह ए जोड़ उनचास। देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर हम लोग एक छिपा हुआ है, ठीक ना, हम लोग एक यहाँ पर ले सकते हैं, एक है यहाँ पर और यहाँ पर उनचास। तो सबसे पहले क्या करना है, शुरू यहाँ पर मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक ना, ये करने की जरूरत नहीं है। शुरू वाला और लास्ट वाला को गुना करते हैं, ठीक ना। तो चलिए हम लोग गुना करते हैं, ये प्रोसेस है, शुरू और लास्ट को गुना करना है सबसे पहले। यहाँ पर एक है, एक को उनचास से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, उनचास ही हो जाएगा, ठीक। अब क्या करना है, उनचास का अभाज्य गुणनखंड करना है। तो अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो क्या हो जाएगा, सत्ते सत्ते उनचास, ठीक। क्या आया हमारे पास, सात गुना सात आया है। अब देखिए सात गुना सात आया है, इसको या तो जोड़कर या घटाकर, ठीक ना, या तो जोड़कर या घटाकर हमको कितना लाना है, चौदह लाना है। तो देखिए अगर सात में सात हम लोग घटाते हैं तब तो जीरो हो जाएगा, चौदह नहीं मिलेगा। लेकिन अगर सात में सात जोड़ देते हैं, सात जोड़ सात करते हैं तो हमको क्या मिलता है, चौदह मिल जाता है, ठीक। तो यहाँ पर चौदह के स्थान पर यही दोनों को लिखेंगे, सात जोड़ सात, क्योंकि यहाँ पर ए है इसलिए यहाँ पर ए लिखना पड़ेगा, यहाँ पर ए लिखना पड़ेगा और यहाँ पर भी ए लिखना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए चौदह ए के स्थान पर हम लोग सात ए जोड़ सात ए को लिखते हैं और शुरू वाला और लास्ट वाला को सेम लिखेंगे, ठीक। चलिए हम लोग सबसे पहले एक बार क्वेश्चन लिख लेते हैं हम, ए स्क्वायर प्लस चौदह ए प्लस उनचास, ठीक। अब चलिए इसको मैं लिखता हूँ यहाँ ए स्क्वायर, फिर चौदह ए के स्थान पर क्या लिखना है, सात ए जोड़ सात ए, सात ए जोड़ सात ए, ठीक। अब ये जो उनचास है उसको सेम लिख देना है, उनचास, कुछ नहीं करना है, बहुत इजी है, ठीक। बस चौदह ए जो बीच में दिया हुआ रहेगा उसको हमें चेंज करना है, और किस तरह चेंज करना है मैंने बताया कि शुरू और लास्ट को गुना करना है और उसका गुणनखंड निकाल के जो गुण-, गुणनखंड आएगा उसको जोड़ या घटाव करके हमको बीच वाला लाना है, ठीक। हम लोग ला चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार, चार भाग में बट गया है टोटल। पहले तीन भाग था, अभी चार भाग हो गया है। चार भाग का अब हम लोग पेयर बनाएंगे। यहाँ पर एक जोड़ा बन गया है, यहाँ पर एक जोड़ा, शुरू दो और लास्ट दो, ठीक। अब देखिए ये दोनों को देखिए, यहाँ पर ए है दो बार, यहाँ पर ए है सात, ए है एक बार, ठीक ना, बगल में सात भी है। दोनों में हम लोग कॉमन देख रहे हैं तो ए है, तो ए को बाहर निकाल देंगे। अब देखिए ए स्क्वायर का मतलब होता है ए गुना ए, ठीक ना, ए गुना ए होता है। यहाँ पर दो बार ए है तो हम लोग एक बार ए बाहर निकाल दिए हैं तो एक ए बच गया है, एक ए को लिखने लिख देंगे और यहाँ पर जोड़, और यहाँ पर ए तो बाहर निकाल दिए हैं तो क्या बच गया है, सात बच गया है, सात लिख देंगे। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ पर सात है और यहाँ पर भी सात है। देखिए सत्ते सत्ते उनचास, ठीक ना, यहाँ पर दो पीस सात है तो हम लोग सात कॉमन लेते हैं, सात बाहर निकाल दिए, यहाँ पर से सात बाहर निकाल दिए तो ए बच गया, ए को यहाँ लिखने के बाद प्लस फिर यहाँ पर एक सात बच गया है। देखिए सात को ए से गुना करेंगे तो सात है, सात को सात से गुना करेंगे तो उनचास, सत्ते उनचास, ठीक, वैल्यू में कहीं भी चेंज नहीं हुआ है। अब देखिए यहाँ पर है सात, ठीक ना, ए जोड़ सात है, यहाँ भी है ए जोड़ सात, दोनों हमेशा सेम रहना चाहिए, अलग अलग कभी नहीं होना चाहिए। अगर अलग अलग हुआ तो हमें दोनों को बराबर ही रखना है, ठीक। चलिए अब देखते हैं, जो ब्रैकेट के अंदर है वो तो सेम है, लेकिन जो बाहर है उसको एक बार लिखेंगे ए जोड़ सात, बाहर बाहर का एक बार लिख दें और अंदर अंदर देखिए सेम सेम है, दो बार है, दो बार के लिए सिर्फ एक बार लिखेंगे ए जोड़ सात, ठीक। तो यहाँ पर देखिए ए जोड़ सात और ए जोड़ सात हमारे पास आ गया आंसर। अभी हम लोग फिर दूसरा नंबर बनाते हैं, अगर कहीं पर दिक्कत हुई होगी तो दूसरा नंबर में क्लियर हो जाएगी और अच्छे तरीके से। देखते हैं दूसरा नंबर, दूसरा नंबर का सवाल है, देखिए आर का स्क्वायर है माइनस दस आर जोड़ इक्कीस। मैंने कहा था शुरू और लास्ट वाला गुना करना, यहाँ पर एक है, ठीक ना, एक को इक्कीस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस एक का इक्कीस। अब इसको हम लोग अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक, क्या आया है तीन गुना सात। अब देखिए इसको तीन और सात को जोड़ या घटाव करके हमको दस लाना है। यहाँ पर देखिए माइनस है तो माइनस दस लाना है, ठीक ना, माइनस दस लाना है। अगर इसको हम लोग जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर दस होगा लेकिन प्लस में होगा, ठीक ना। और अगर यहाँ पर हम लोग माइनस कर देते हैं तब तो आंसर हो जाएगा माइनस चार। हम लोग को दोनों में माइनस करना पड़ेगा, दोनों में माइनस रहता है तो दोनों को जोड़ते हैं और माइनस साइन लगाते हैं तो हो गया माइनस दस, ठीक। अब देखेंगे यहाँ पर क्या है, आर है तो यहाँ पर हम लोग आर लिख देंगे, यहाँ पर आर लिख देंगे और यहाँ भी आर लिख देंगे। अब माइनस दस आर, यहाँ पर माइनस दस आर है, उसके स्थान पर लिखेंगे हम लोग माइनस तीन आर और माइनस सात आर, ठीक। तो चलिए अब लिखते हैं, पहले बार क्वेश्चन लिख लेते हैं यहाँ पर आर स्क्वायर माइनस दस आर जोड़ इक्कीस, यहाँ पर आर स्क्वायर दस आर, ठीक ना, माइनस दस आर को हम लोग माइनस तीन आर और माइनस सात आर लिखेंगे, माइनस तीन आर माइनस सात आर जोड़ इक्कीस को सेम उतार देना है। अब इसी तरह इसको दो ग्रुप में करना है, एक ग्रुप इधर हो गया, एक ग्रुप इधर हो गया। अब देखिए क्या करेंगे, दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ पर आर दो बार है, ठीक ना, और यहाँ, यहाँ पर आर एक बार है, तो एक बार बाहर निकाल देते हैं क्योंकि माइनस साइन के इधर और इधर दोनों तरफ आर है, इसलिए आर को निकाल दिया। और यहाँ पर दो आर में से एक आर बच गया है, यहाँ आर तो निकाल दिए, बच गया है क्या, तीन, माइनस तीन लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पर दोनों में जोड़ से इधर और जोड़ से इधर दोनों में क्या है, इसमें सात है, इसमें भी सात है। कैसे देखिए, सात या इक्कीस, ठीक ना, यहाँ पर तीन और सात दोनों है, तो चलिए हम लोग सात बाहर निकाल देते हैं। और यहाँ पर क्या है, बच गया है आर, और यहाँ पर बच गया है क्या, हम, हम लोग सात निकाल दिए, तीन बच गया। अब देखिए यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर हमको माइनस ही देना पड़ेगा, ठीक ना, पहले से यहाँ प्लस था और यहाँ पर माइनस कर दिए, ऊपर वाला को नहीं उतार कर चेंज किए हैं, इसलिए यहाँ पर हम लोग माइनस लगाएंगे, ठीक। और इससे इस इतना को दूसरे तरीके से समझ सकते हैं, दोनों में जो माइनस उसको कॉमन ले लिए हैं, माइनस बाहर निकाल देंगे तो जो यहाँ बीच में माइनस हो जाएगा। अब हम लोग करते हैं क्या, देखिए आर माइनस तीन, आर माइनस तीन दोनों में सेम हो गया है, अभी तक हम लोग का जो गणित है वो सही है। अब जो बाहर है उसको एक बार लिखते हैं आर माइनस सात एक साथ लिखना है, और अंदर जो है ब्रैकेट के अंदर दो बार है उसको एक ही बार लिखना है, आर माइनस तीन। तो ये हो गया हमारा आंसर, आर माइनस सात और आर माइनस तीन, ये हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर, तीसरे नंबर पर। तीसरा नंबर क्या है देखिए, पी स्क्वायर माइनस सत्रह पी माइनस अड़तीस। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे एक है, ठीक ना, एक को अड़तीस से गुना करेंगे तो कितना होगा, अड़तीस ही होगा। अब इसको हम लोग अभाज्य गुणनखंड करते हैं, क्या आता है देखते हैं, दो से करते हैं, दो एका दो, एक बच गया, इधर अठारह चल गया, दो नवा अठारह, फिर उन्नीस, तो चलिए उन्नीस से का उन्नीस ही जाएगा, ठीक ना। हमारे पास क्या आया है, दो गुना उन्नीस, ठीक, एक को ले सकते हैं बट एक को अभी छोड़ देते हैं, उन्नीस दूनी अड़तीस, ठीक ना, अड़तीस आ गया है। अब देखिए दो और उन्नीस, इसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे या घटाएंगे तो हम लोग के माइनस सत्रह मिलेगा, ठीक। यहाँ पर सिर्फ जोड़ या घटाव करना है, तो अगर हम लोग इसको जोड़ देते हैं तब तो इक्कीस आ जा रहा है, ठीक, इसलिए हम लोग घटा देंगे, घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस सत्रह, ठीक। देखिए दो में उन्नीस माइनस करना है, ना कि उन्नीस में दो, अगर उन्नीस में माइनस दो करते हैं तब तो क्या हो जाएगा, प्लस सत्रह हो जाएगा। हम लोग को प्लस सत्रह नहीं चाहिए, माइनस सत्रह चाहिए, इसलिए उन्नीस में माइनस लगाना पड़ेगा।
अब यहाँ पर पी स्क्वायर, एक बार क्वेश्चन लिखना जरूरी है, सत्रह पी माइनस अड़तीस। अब यहाँ से बनाते हैं पी स्क्वायर से उतार देंगे और यहाँ पर माइनस सत्रह के स्थान पर क्या लिखना है, दो माइनस उन्नीस, लेकिन पी को भी साथ में लिखना है, तो लिखते हैं हम लोग माइनस दो पी, यहाँ पर प्लस दो पी माइनस उन्नीस पी माइनस अड़तीस, ये आ गया। अब देखिए ये दोनों में कॉमन और ये दोनों में कॉमन देखना है, दोनों में क्या है, पी है, पी बाहर निकाल देते हैं, एक पी बच गया है अंदर और यहाँ पर है दो, ठीक ना, पी को तो बाहर निकाल दिए थे, पी को नहीं लिखना है। देखिए दोनों में माइनस है इसलिए माइनस बाहर निकाल देंगे। और यहाँ पर दोनों में क्या है, यहाँ पर उन्नीस, उन्नीस है छिपा हुआ, ठीक ना, उन्नीस दूनी अड़तीस होता है, तो यहाँ पर उन्नीस बाहर निकाल देंगे, उन्नीस बाहर निकाल दिया तो यहाँ पर पी बच गया और यहाँ पर जोड़ देकर दो लिखेंगे, ठीक। अब देखिए माइनस बाहर निकालने के कारण यही था कि दोनों में प्लस करना है हमको, क्योंकि पहले प्लस था इसलिए बाद में प्लस करना है। तो देखिए p plus दो, p plus दो दोनों में हो गया है और बाहर बाहर को हम लोग एक बार लिखते हैं p minus उन्नीस और अंदर का दो बार के लिए एक बार p plus दो, ये हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर, चौथा नंबर। चौथा नंबर का सवाल देखिए क्या है, चार एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस नौ। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, शुरू वाले और लास्ट वाले को गुना करेंगे, ठीक ना। यहाँ पर देखिए चार है, ऊपर में यहाँ पर कुछ नहीं था, मतलब एक था, यहाँ पर चार है, चार को हम लोग नौ से गुना करेंगे, चार को नौ से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, चार नवा छत्तीस। अब छत्तीस का हम लोग अभाज्य गुणनखंड करेंगे और जोड़ या घटाव करके बारह लाना है, यहाँ पर प्लस बारह लाना है। दो से करते हैं, दो एक दो, एक इधर चला गया तो सोलह हो गया, दो अट्ठे सोलह, फिर दो नवा अठारह, फिर तीन तिया नौ। हमारे पास क्या आया है, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, ठीक। अब देखिए हमको क्या लाना है, बारह लाना है, ठीक ना। हम लोग देखते हैं दो दुना चार, तीन तिया नौ, चार और नौ को जोड़ते हैं तब तो बारह नहीं हो रहा है, तेरह हो जा रहा है, और घटाते हैं तब भी नहीं आ रहा है बारह, तो इसको हम लोग कैंसिल कर देते हैं, चार और नौ को कैंसिल। अब दूसरा देखेंगे कुछ और, दो को दो से तभी गुना किए थे तो चार हुआ था, अभी दो को तीन से गुना करके देखते हैं, दो तिया छः, और यहाँ पर ये दो को इस तीन से गुना करते हैं, दो तिया यहाँ पर भी छः। अब देखिए छः को छः से जोड़ेंगे तब बारह हो जा रहा है, ठीक ना, तब हम लोग छः और छः ले सकते हैं, बारह हो गया।
और क्योंकि यहाँ पर x है तो x तो लिखना पड़ेगा, प्लस x यहाँ पर, फिर यहाँ पर बारह एक्स, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग क्या है, six x plus six x लिखेंगे बारह एक्स के स्थान पर नीचे। चलिए एक बार क्वेश्चन उतार लेते हैं, फोर एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस नौ। अब देखिए फोर एक्स स्क्वायर हो गया। अब बारह एक्स को क्या लिखेंगे, छह एक्स प्लस छह एक्स, छह एक्स प्लस छह एक्स, और इधर जो है प्लस नौ को तो लिखना ही है। अब इसको दो ग्रुप में बनाएंगे, ठीक। अब देखिए दोनों में कॉमन क्या है, इसमें दो है, इसमें भी दो है, ठीक ना। इसमें क्या है, मतलब देखिए यहाँ पर चार है, चार को हम लोग लिख सकते हैं दो गुना दो, और यहाँ पर छः है, ठीक ना, यहाँ पर छः है, छः को क्या लिख सकते हैं, दो गुना तीन। अब देखिए दोनों में दो है तो दो को कॉमन बाहर निकाल देंगे, और दोनों में एक्स भी है, ठीक, दोनों में एक्स है, एक्स को बाहर निकाल दिए। अंदर क्या बचा है, इसमें दो बाहर चला गया तो एक बार दो बचा है, और यहाँ पर दो बार एक्स था, एक एक्स तो निकाल दिया तो एक एक्स बच गया है, फिर प्लस, और यहाँ पर क्या बचा है, देखिए तीन बचा है, और एक्स तो बाहर निकाले थे और कुछ नहीं बचा है, ब्रैकेट बंद। अब देखिए यहाँ पर क्या है, तीन, दोनों में तीन है, यहाँ पर तीन है, ठीक ना, तीन दूना छह होता है, यहाँ पर दो और तीन है, तीन को बाहर निकाल दिए, और यहाँ पर भी तीन है, तीन दो बार है, तीन तिया नौ होता है ना, इसलिए तीन यहाँ पर दो बार है, तीन बाहर निकाल दिया तो यहाँ पर टू एक्स बच गया है, और यहाँ पर प्लस तीन बच गया है, ठीक ना। अब यहाँ पर प्लस साइन दे देते हैं। अब देखिए बाहर क्या है, टू एक्स और प्लस थ्री, इसको एक बार लिखेंगे एक जगह, और two x plus three, two x plus three दो बार है, इसके लिए एक बार ही लिखेंगे, ठीक ना। चलिए टू एक्स प्लस थ्री ये हो गया बाहर के लिए, दोनों के लिए, और जो अंदर है उसके लिए एक बार ही लिखते हैं टू एक्स प्लस थ्री, तो ये हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर। अगला नंबर है पांचवा नंबर। पांचवा नंबर का सवाल क्या है, देखिए nine x square plus thirty x plus twenty five. क्या करेंगे, शुरू और लास्ट वाला को गुना करेंगे, ठीक ना। नौ को पच्चीस से गुना करेंगे, चलिए गुना करते हैं, पच्चीस गुना नौ, तो पच्चीस को नौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस। अब दो सौ पच्चीस हो गया है, इसको हम लोग अभाज्य गुणनखंड करेंगे दो सौ पच्चीस का। दो सौ पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड करना है, किससे जाएगा, पांच से जाएगा, ठीक ना। पांच चौके बीस, दो बच गया, इधर चला गया, पच्चीस हो गया, पांच पच्चे पच्चीस, फिर पांच नौ पैंतालीस, तीन तिया नौ, ये हो गया पांच गुना पांच गुना तीन गुना तीन। यहाँ पर लिख लेते हैं पांच गुना पांच गुना तीन गुना तीन। अब देखिए इसको दो ग्रुप में बनाना है और जोड़ घटाव करके क्या लाना है, यहाँ पर क्या है तीस है, ठीक ना, तो तीस लाना है। अब देखिए पांच पच्चे पच्चीस हो गया, तीन तिया नौ हो गया, अगर घटाएंगे तो भी तीस नहीं आएगा, जोड़ेंगे तो भी तीस नहीं आएगा, तो ये कैंसिल हो गया। अब दूसरा देखते हैं, तीन पाँच तिया पंद्रह, ठीक ना, पंद्रह यहाँ पर हो गया और यहाँ पर भी हो गया पंद्रह, ठीक ना, पाँच तिया पंद्रह। अब पंद्रह पंद्रह को जोड़ेंगे तब क्या हो रहा है, तीस हो रहा है ना, हमारे पास तीस लाना था, तीस आ गया है तो पंद्रह पंद्रह को लेंगे और यहाँ पर एक्स है इसलिए हम लोग एक्स लिखेंगे यहाँ पर और यहाँ पर भी लिखेंगे, ठीक ना। तो चलिए इधर बनाते हैं, एक बार क्वेश्चन उतार लेते हैं। X square plus nine x square plus thirty x plus twenty five. अब चलिए नाइन एक्स को सेम लिखते हैं, नाइन एक्स स्क्वायर हो गया। अब थर्टी एक्स के स्थान पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर देखिए मैंने बताया पंद्रह एक्स और पंद्रह एक्स, ठीक ना, पंद्रह एक्स जोड़ पंद्रह एक्स जोड़ पच्चीस। अब दो ग्रुप में बनाएंगे, एक यहाँ ग्रुप बन गया, एक यहाँ ग्रुप बन गया। अब दोनों में देखिए क्या कॉमन है, यहाँ पर तीन है, ठीक ना, तीन तिया नौ, यहाँ पर तीन है और यहाँ पर तीन और पांच है, तीन पच्चे पंद्रह, तो और दोनों में एक्स भी है तो तीन दोनों में है और एक्स दोनों में है, निकाल दिए तो यहाँ पर क्या बचा, तीन बच गया और एक्स बच गया और यहाँ पर प्लस पांच बच गया और कुछ नहीं, एक्स तो बाहर निकाल लेते हैं, एक एक्स ही था बाहर निकल गया, कुछ नहीं बचा है। और दोनों में क्या बचा है देखिए, यहाँ पर तीन है और पांच, तीन पच्चीस पंद्रह और यहाँ पर पांच गुना पांच, दो बार पांच है, दोनों में पांच है तो पांच को बाहर निकाल देते हैं, प्लस पांच। यहाँ पर क्या बच गया है, तीन एक्स और इधर बच गया पांच पच्चीस पच्चीस, इसलिए पांच बच गया है। अब इसको हम लोग बनाते हैं, बाहर बाहर का एक बार लिखेंगे, तीन एक्स जोड़ पांच बाहर में है इसलिए, और अंदर देखिए दोनों सेम है, ठीक ना। अगर यहाँ पर सेम है तो आप कह सकते हैं कि आप जो बना रहे हैं इतना वो सही है, ठीक। तो देखिए क्या है, तीन एक्स जोड़ पांच, यहाँ पर ये आ गया हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर। अगला नंबर है देखिए छठा नंबर। छठा नंबर का सवाल क्या है, फोर एक्स का पावर चार, ठीक ना, फिर माइनस बारह एक्स का पावर तीन और यहाँ पर है नौ एक्स का पावर दो। यानी कि अब इसका हम लोग क्या करेंगे, देखिए कॉमन निकालेंगे सब में। इसमें चार मतलब एक्स चार बार है, एक्स तीन बार है, एक्स दो बार है, ठीक ना। तो सब में दो बार तो है एक्स, एक्स सब में दो बार है, एक्स स्क्वायर सब में, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। तो हम लोग एक्स स्क्वायर को बाहर निकाल देते हैं कॉमन, सबसे पहले एक्स स्क्वायर को कॉमन निकाल दिए तो अंदर क्या बच गया है, यहाँ पर चार बच गया है और एक्स चार बार था, दो बार बाहर निकाल दिए तो दो बार बच गया है। यहाँ पर तीन बार था, दो बार बाहर निकाल दिए हैं तो क्या बार बचा, एक बार बच गया। और यहाँ पर एक्स स्क्वायर बाहर निकाल दिए हैं तो बस नाइन बचा है, प्लस नाइन। अब देखिए हम लोग अब इतना को सॉल्व करेंगे ब्रैकेट के अंदर वाला को, ठीक ना। तो ब्रैकेट के अंदर वाला को सॉल्व करेंगे। आ, हमने बताया कि शुरू और लास्ट वाला को गुना करते हैं ये दोनों को, तो यहाँ पर चार और नौ को गुना करेंगे तो कितना होगा, छत्तीस हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर छत्तीस लिख देते हैं और इसका गुणनखंड करेंगे छत्तीस का।
किस तरह गुणनखंड करेंगे, देखिए दो से करते हैं, दो एका दो, यहाँ पर एक चला गया सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो नवा अठारह, फिर तीन तिया नौ। यहाँ पर क्या आया है, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन। अब हम लोग को क्या लाना है, माइनस बारह लाना है। तो चलिए करते हैं, अगर दो दूना चार, चार और तीन तिया नौ, चार और नौ में तो कोई उपाय नहीं बन रहा है कि बारह माइनस बारह आ सके, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, दो तिया छः और इधर से भी दो तिया छः, छः छः को जोड़ने से बारह होता है, ठीक ना। और अगर हम लोग दोनों में माइनस लगा देते हैं तब तो आंसर क्या माइनस बारह आ जाएगा। तो और यहाँ पर एक्स है इसलिए एक्स लिखना पड़ेगा तीनों में, इस तरह। अब माइनस बारह को हम लोग माइनस छः और माइनस छः लिख सकते हैं, तो अभी हम लोग इसी को लिखते हैं। यहाँ पर पहले इसको उतारेंगे एक्स स्क्वायर, फिर ब्रैकेट देंगे और यहाँ पर देखिए क्या है, चार एक्स स्क्वायर को सेम लिखते हैं और यहाँ पर बारह माइनस बारह एक्स के स्थान पर लिखेंगे माइनस छः एक्स माइनस छः एक्स हो गया और इधर प्लस नौ बच गया है। अब क्या करेंगे, ग्रुप बनाएंगे दो दो का, ठीक ना। अब चलिए बनाते हैं, एक्स स्क्वायर हो गया और यहाँ पर हम मिडिल ब्रैकेट दे देते हैं। यहाँ पर दोनों में क्या है, दो है और एक्स है, ठीक, कॉमन है दोनों में इसलिए कॉमन निकाल दिए। यहाँ पर क्या बचा है, एक बार दो बचा है और यहाँ पर एक एक्स बच गया है। यहाँ पर क्या बचा है, दो बाहर निकाले थे तो यहाँ पर तीन बच गया है और एक बाहर निकाले थे और कुछ नहीं बचा है। और यहाँ पर देखें तो दोनों में कॉमन देखिए तीन है, ठीक ना। यहाँ पर दो गुना तीन है, यहाँ पर तीन गुना तीन है, तो यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, तीन बाहर निकाल देते हैं। और देखिए यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस है, ठीक ना, यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा इसलिए माइनस में बाहर निकाल देंगे। अब अंदर क्या बचा है, टू एक्स और यहाँ पर क्या बच गया है, प्लस माइनस थ्री, ठीक ना। दोनों तो अच्छा सॉरी यहाँ पर गलती हो गया है। देखिए यहाँ पर से हम लोग दो बाहर निकाले थे तो यहाँ पर एक तीन बच गया, ठीक ना, यहाँ पर तीन होगा, मिस्टेक हो गया था। अब देखिए दोनों सेम आ गया है वैल्यू। अब हम लोग इसको कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर यहाँ पर लिख देंगे, उसके बाद बड़ा ब्रैकेट देकर जो बाहर है टू एक्स और minus three, two x minus three बाहर बाहर का एक बार लिख दिए। और देखिए अंदर अंदर क्या है, two x minus three, two x minus three दो बार है इसलिए एक ही बार लिखेंगे, टू एक्स माइनस थ्री, इधर हो गया ब्रैकेट, ये हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर। अगला नंबर देखिए क्या है, सातवां number x square minus four x minus सतहत्तर। तो चलिए गुना करते हैं। यहाँ पर क्या है, एक है, यहाँ पर सतहत्तर, सतहत्तर का सतहत्तर, तो सतहत्तर हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद सतहत्तर का एलसीएम निकालते हैं। सबसे पहले सात से लेते हैं, सात एक का सात, सात एक का सात हो गया कंप्लीट, ग्यारह का ग्यारह। तो यहाँ पर एल मतलब एलसीएम नहीं, गुणनखंड, गुणनखंड क्या आ गया है, सात गुना ग्यारह, ठीक ना। अब देखिए सात और ग्यारह है तो दोनों को लेकर क्या करेंगे तो चार आएगा। अगर इसे हम लोग घटा देते हैं तब तो आएगा चार, लेकिन माइनस चार आएगा, ठीक ना। तो क्या करेंगे हम लोग, सात में घटाव साइन लगाएंगे और ग्यारह में जोड़ का साइन लगाएंगे, तब आएगा चार, ठीक ना। इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, ग्यारह माइनस सात बराबर चार। ओके, अब यहाँ पर हम लोग लिखते हैं इसको, चलिए x square minus sorry x square plus चार एक्स माइनस सतहत्तर। अब ये तो प्रश्न ही है, उतारा हूं मैं एक बार, एक्स स्क्वायर इसको लिखेंगे प्लस ग्यारह और एक्स को साथ में लेना है, ठीक ना, फिर माइनस सात एक्स, दोनों में एक्स लगाना है क्योंकि ऊपर एक्स है, माइनस सतहत्तर, ये हो गया। अब देखिए दोनों का ग्रुप बनाएंगे तो दोनों में क्या कॉमन है, सिर्फ आ, क्या है, एक्स कॉमन है, इसमें ग्यारह नहीं है, ठीक ना, इसमें बस एक्स कॉमन है तो एक्स को बाहर निकाल देंगे, इसमें एक एक्स बच जाएगा और इसमें क्या बचेगा, ग्यारह बच जाएगा। और ये दोनों में देखिए दोनों में माइनस है, इसलिए माइनस निकाल देंगे बाहर। उसके बाद दोनों में क्या है, सात, और इसमें भी सात है, ठीक ना, ग्यारह सत्तर सतहत्तर होता है, इसमें सात और ग्यारह है तो हम लोग सात बाहर निकाल देंगे, इसमें बच जाएगा एक्स और इसमें क्या बचेगा, जोड़ ग्यारह बचेगा, ठीक ना। सतहत्तर, सतहत्तर को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ग्यारह गुना सात लिख सकते हैं, ठीक ना, इसलिए हम लोग सात बाहर निकाल दिए तो ग्यारह बच गया है, वही ग्यारह अंदर है। अब देखिए बाहर बाहर का एक बार लिखेंगे एक्स माइनस सात, उसके बाद एक्स प्लस ग्यारह, दो बार एक्स प्लस ग्यारह है, ठीक ना, सेम है इसलिए एक बार लिखेंगे और बाहर बाहर का एक बार लिख दिए, तो ये हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं आठवें नंबर पर। आठवां नंबर का सवाल क्या है, देखिए एक्स स्क्वायर बटे चार माइनस दो एक्स प्लस चार। देखिए अभी तक जितना भी हम लोग बनाए हैं ऊपर उससे भी बनेगा, उस प्रोसेस से भी इसको इसके साथ मतलब एक बटे चार के साथ गुना करेंगे फिर माइनस दो लाएंगे, लेकिन वो प्रोसेस थोड़ा आ, लंबा हो जाएगा और लंबा क्या थोड़ा मुश्किल होगा, इसलिए मैं दूसरा तरीके से आपको इसे समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए सबसे पहले इसको हम लोग स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार होता है ना, इसलिए स्क्वायर के फॉर्म में लिखते हैं। सबसे पहले एक्स बटे दो का होल स्क्वायर एक्स, ठीक ना, होल स्क्वायर कर देते हैं। देखिए एक्स का तो पहले से था और यहाँ पर अभी चार को हम लोग दो का स्क्वायर के फॉर्म में लिखे हैं। अब यहाँ पर क्या हो गया, माइनस दो एक्स फिर प्लस, अब देखिए इसको क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, चार को, ठीक ना, दो का स्क्वायर लिख दिए। अब देखिए एक फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ जो आपने पढ़ा होगा, ए माइनस बी का whole square is equal to क्या होता है, A square minus two A B plus B का स्क्वायर, ठीक, ये होता है। तो इस मैथ को भी हम लोग इस फॉर्मूला में पुट करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ए स्क्वायर है, यहाँ पर ए स्क्वायर है, उसके बाद two A B, two A B हम लोग यहाँ पर बीच में टू ए बी बनाना पड़ेगा, और यहाँ पर बी स्क्वायर तो पहले से यहाँ पर बी स्क्वायर है, तो चलिए बस यहाँ पर चेंज करते हैं, ठीक। क्या चेंज करेंगे, देखिए एक्स बाय टू का होल स्क्वायर तो हम लोग इसको लिख दिए, माइनस टू एक्स है, ठीक ना। अब देखिए टू एक्स को हम लोग दो से भाग देकर दो से गुना भी कर सकते हैं, ठीक ना, मतलब दो दो कट जाएगा, टू एक्स ही रहेगा, वैल्यू चेंज नहीं होगा, इसको बोलेंगे माइनस टू एक्स ही है। किसी भी संख्या में हम लोग उसी संख्या, मतलब किसी भी संख्या में कोई भी संख्या को भाग देकर उसी संख्या से गुना करेंगे तो वैल्यू चेंज नहीं होता है, ऐसे मैथ में किया जाता है। अब इधर क्या हो गया, प्लस टू स्क्वायर, ठीक। अब देखिए इससे मैं मतलब ये दोनों को बताता हूँ। एक्स, यहाँ पर एक्स बाई टू का होल स्क्वायर है, मतलब ए स्क्वायर माइनस यहाँ पर देखिए टू है, यहाँ पर टू है, ए, ए मतलब शुरू वाला एक्स बाई टू, यहाँ पर एक्स बाई टू आ गया, फिर बी, बी में क्या है, टू है, ठीक ना, और यहाँ पर भी टू है, तो इस तरह से, और यहाँ पर बी स्क्वायर है, तो ये वाला फॉर्मूला बन गया, ठीक। तो हम लोग इस जो फॉर्मूला है उसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, तो इसको भी हम लोग वही लिखेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ए क्या है, एक्स बट्टे दो, और बी क्या है, दो है, माइनस दो का होल स्क्वायर। अब इसको क्या करेंगे, x by two minus two whole square है, मतलब दो बार है, इसको हम लोग दो बार लिखते हैं, एक्स बट्टे दो माइनस दो, फिर एक्स बट्टे दो माइनस दो, ये हो गया हमारा आंसर। तो इस तरह मैं अगले वीडियो पर दूसरा नंबर बना कर लाऊंगा। तो अगर आपको कहीं भी दिक्कत हुई होगी तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरह के और नए नए वीडियो लाता रहूंगा। Thank you for watching my video.